Hey guys, welcome to Defence Spectrum. तो गाइस, जैसे कि हमारी वर्ल्ड मैप की सीरीज़ चल रही है जिसके अंदर हम इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं उनको हम ट्रिक्स से कवर कर रहे हैं, ठीक है। जितनी भी वाटर बॉडीज़ हैं उनकी ट्रिक्स हैं, सब कुछ। तो जो लास्ट वीडियो थी वो कैस्पियन सी की थी, तो आज हम पढ़ेंगे क्या, Persian Gulf, ठीक है। अब इसमें हम कैसे पढ़ेंगे, देखो पहले मैं आपको पॉइंट्स लिखवा देता हूँ कि कौन कौन से इसमें हम पॉइंट्स कवर करेंगे, ठीक है। आप एरो डाल के यहाँ पे लिख सकते हैं। पहले हम करेंगे कंट्री टचिंग Persian Gulf, जो जो कंट्रीज Persian Gulf को टच कर रही हैं वो याद करेंगे। उसके बाद करेंगे Gulf Cooperation council, इसको बोलते हैं GCC। Gulf Cooperation council में कौन कौन सी कंट्रीज आते हैं, यहाँ से UPSC के अंदर पक्का क्वेश्चन आता है गाइस, ठीक है। और इसके बाद गल्फ में जो वार होते हैं उसके बारे में पढ़ेंगे। उसके बाद पढ़ेंगे क्या, स्ट्रेट ऑफ हार्मोज, ये क्यों इंपॉर्टेंट है, इसकी क्या इंपॉर्टेंस है, सब कुछ कवर करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे क्या, पहला point countries touching the Persian Gulf, ठीक है। तो गाइस ये देखो, ये है अपना क्या प्यारा भारत दिखाई दे रहा है। ये हो गया पाकिस्तान, फिर अफगानिस्तान, फिर ईरान, इराक। पहले बात तो Persian Gulf कहाँ पे आता है मैप के अंदर, ये दिख रहा है, ये ये Persian Gulf है। थोड़ा जूम करते हैं इसको, ये ये Persian Gulf है, ये पूरा। इतनी इंपॉर्टेंस है यहाँ की, क्या इंपॉर्टेंस है सब कुछ बताऊंगा। देखो सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए इंडिया से कहाँ पर लाई करता है, इंडिया के रिस्पेक्ट में कहाँ पे लाई करता है Persian Gulf, ठीक है। अब हम पहले क्या याद करेंगे कि इसके साइड में कौन कौन सी कंट्रीज आती हैं, उसकी क्या ट्रिक है, ठीक है। इसको मैं थोड़ा छोटा करता हूँ और वो ट्रिक लिखता हूँ यहाँ पे। ट्रिक है ये क्यू बॉक्स, क्या पढ़ेंगे इसको, Q box plus I square, Q box plus I square. अब बोलेंगे सर आपने ये क्या लिख दिया, ठीक है। अगर आप ध्यान से देखेंगे हमने क्या क्या इसमें क्या लिखा है, यहाँ पे हमने ये लिखा है कि Persian Gulf को कौन कौन सी कंट्रीज टच करती हैं, ठीक है। एक बार मैं आपको मैप खोल के दिखा दिखाता हूँ अभी। तो गाइस ये रहा आपका क्या Persian Gulf, दिखाई दे रहा है, ठीक है। अब देखो हम कहाँ से स्टार्ट करेंगे, क्यू से। क्या था यहाँ पे लिख देता हूँ मैं, Q box plus I square, ये हमारी ट्रिक थी, ठीक है। तो हम पहले क्यू से स्टार्ट करेंगे। देखो ये रहा, ये छोटा सा दिखाई दे रहा है, यह है कतर, तो क्यू से हो गया कतर, ठीक है। उसके बाद यू से दिख रहा है ये UAE, ये आपने सुना होगा UAE। तो उसके बाद गाइज यहाँ पे छोटी सी कंट्री और है यहाँ पे, इसका नाम है बहरीन, ठीक है। थोड़ा छोटा कर लेते हैं इसको। बहरीन के बाद है यहाँ पे ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया ओ, उसके बाद ओ है, फिर के है, फिर एस है, फिर दो आई हैं, आई और आई, ठीक है। देखो ओ से क्या हो गया, ओमान, ओमान, ठीक है। के से क्या हो गया, कुवैत, ये छोटी सी कंट्री यहाँ पे कुवैत है, कुवैत, ठीक है। अब एस से क्या हो गया, बड़ा बड़ा दिखाई दे रहा है सऊदी अरेबिया, ठीक है, सऊदी अरेबिया, ठीक है। उसके बाद अब यहाँ पे आई, दो बार आई दिखाई दे रहा है कहीं पे, एक तो ये आई है और एक ये आई है। अब बोलोगे सर ये वाला तो, तो टच ही नहीं हो रहा है, तो देखो अब मैं आपको मैप खोल के दिखाता हूँ, ये टच हो रहा है, देखो ध्यान से देखना। ये हमारा मैप है, इसको थोड़ा सा और जूम कर लेते हैं। तो गाइस यहाँ पे आप देखना जो ये वाली कंट्री ना, ये ये रहा इराक, इराक ये टच हो रहा है। थोड़ा आप कलर देखें तो ये इस, इस तरीके से कंट्री आ रही है और ये हल्की सी टच हो रही है यहाँ पे, ये कुवैत हो गई और ये इराक का पार्ट यहाँ पे टच हो रहा है, ये पर्शियन गल्फ है, ठीक है, तो इससे टच हो रहा है, ठीक है, और ईरान तो टच हो ही रहा है, ठीक है। तो एक हो गया इराक, इराक और एक हो गया ईरान, दोनों ये सारे इंपॉर्टेंट है गाइस। तो सीधा कभी कभी क्वेश्चन आ जाता है कि पर्शियन गल्फ से कौन कौन सी कंट्री टच होती हैं और कितनी कंट्री टच होती हैं। तो अगर कितनी आती है तो गिन लो, एक दो तीन, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, तो टोटल एट कंट्रीज़ हो गई जो पर्शियन गल्फ से टच होती हैं, वो कंट्रीज़ ये रही, ट्रिक ये रही, ठीक है। अब इसके बाद जो कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है वो कैसे फ्रेम हो सकते हैं, देखो कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन फ्रेम करने के लिए, सॉरी गाइस ये यहाँ से गायब हो गया, एक सेकेंड रुकना। देखो अगर मैं आपसे ये पूछूं कि ऐसी कौन सी कंट्री है जो रेड सी और पर्शियन गल्फ दोनों में टच होती है, तो आप केवल एक ही कंट्री है, वो है सऊदी अरेबिया। बहुत इंपॉर्टेंट है गाइस, चाहे तो मैं आप इसको ऊपर वाले मैप में क्लियरली देखो, यहाँ पे आ जाओ, केवल एक ही कंट्री है सऊदी अरेबिया जो पर्शियन गल्फ में और रेड सी दोनों को टच करती है, और कोई भी कंट्री नहीं है। ओमान है, ओमान नहीं है, क्यों? क्योंकि ओमान पर्शियन गल्फ को तो टच करती है बट वो रेड सी को टच नहीं कर रही है, रेड सी से उसका कुछ लेना देना नहीं है। तो केवल और केवल सऊदी अरेबिया एक ऐसी कंट्री है जो पर्शियन गल्फ और रेड सी ये दोनों इतने इंपॉर्टेंट सी रूट्स हैं, इन दोनों को टच कर रही है। तो आप समझ सकते हैं कि इसकी इंपॉर्टेंस कितनी बढ़ जाती है। इसकी इंपॉर्टेंस बढ़ गई ना, तो देखो जब इसकी यहाँ पे इंपॉर्टेंस बढ़ रही है तो अब चलते हैं अगले वाले पॉइंट के ऊपर, नेक्स्ट स्लाइड के ऊपर। ये क्या है, जीसीसी, ये है आपका गल्फ, Gulf Cooperation council, ठीक है, इसको बोलते हैं GCC, Gulf Cooperation council. तो अब जब इसकी इतनी इंपॉर्टेंस बढ़ गई है, क्या था सऊदी अरेबिया, इसकी इतनी इंपॉर्टेंस बढ़ गई कि ये यहाँ पर भी इसका रेड सी के अंदर भी इंपैक्ट आता है और यहाँ पे पर्शियन गल्फ में भी इसका दोनों में इसकी चलती है। तो जब इसकी दोनों में चलती है तो आप खुद बताओ कि जब कोई एक बहुत बड़ी काउंसिल बन रही है तो वहाँ पे उसका हेडक्वार्टर कहाँ पे होगा, पहली बात तो ये बताओ, ठीक है। और ये स्टार्ट कब हुई थी, ये तो फैक्चुअल क्वेश्चन हो गया ना, स्टार्टेड, स्टार्टेड तो ये 1981 में स्टार्ट हुई थी। उसका हेडक्वार्टर कहाँ पे होगा, इसका हेडक्वार्टर है रियाद, जो इसका कैपिटल है रियाद, ठीक है, रियाद सिटी। इंपॉर्टेंट है गाइज ये, इसलिए मैं थोड़ा सा कॉन्सेप्ट हो गया आपका, अब आप कभी भूलेंगे नहीं इसको, है ना, कि कहाँ पे क्या है। अब इस वाली काउंसिल के अंदर कौन कौन सी कंट्रीज़ हैं और कौन कौन सी नहीं है। तो अभी हमने पढ़ा था, क्या पढ़ा था, क्यू बॉक्स, पढ़ा था क्यू बॉक्स, सिर्फ इसमें क्यू बॉक्स है, जो आई स्क्वायर लिखा था वो वाला पार्ट नहीं आएगा, केवल क्यू बॉक्स आएगा। तो क्यू बॉक्स आपने पता है क्या है, क्यू से क्या हो गया कतर, यू ए ई, बी से बहरीन, ओ से ओमान, के से कुवैत, एस से सऊदी अरेबिया। देखो यहाँ पे जो, जो चौथी नंबर की कंट्री कुवैत हो गई, ये छोटी सी बहरीन है, ये कौन सी हो गई, ये पहले नंबर की कतर, ये कौन सी हो गई यू ए ई, और ये कौन सी हो गई ओमान, ठीक है। और सऊदी अरेबिया तो ये पूरा है ही। तो ये केवल छः कंट्रीज़ आती हैं किसमें, Gulf Cooperation council में, जीसीसी के अंदर, ठीक है गाइस। अब चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड के ऊपर। अब मैं आपको एक कॉन्सेप्ट दूंगा, मतलब ये बहुत ही पुरानी बात है इसलिए थोड़ा सा सब किसी को पता नहीं है गल्फ वार क्यों हुए थे, गल्फ के वार क्यों हुए थे, पहला बात ये, ठीक है। देखो हम इसको लेते हैं थोड़ा दूसरा कलर, ब्लैक कलर लेते हैं, चलो ब्लू ले लेते हैं, थोड़ा जूम करते हैं और अच्छे से पढ़ते हैं इसको। <clears throat> देखो पहली बात कि 1991 में गल्फ वार हुए थे, ठीक है। इंपॉर्टेंट है गाइज ये बहुत ही ज़्यादा, अगर आप SSB के इंटरव्यू भी देने जा रहे हो तो भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है ये, ठीक है, क्योंकि आप वहाँ पे कहीं ना कहीं जीडी में इंटरव्यू में आपसे अगर कोई करंट, क्योंकि ये करंट में चलता ही रहता है, इतना इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये, हमेशा करंट में चलता है हमेशा। तो आप बोल सकते हो इंटरव्यू में कि सर मैंने गल्फ वार पढ़ा है, बोल सकते हो ना, कभी भी किसी भी इंटरव्यू में आप बोल सकते हो मैंने गल्फ वार पढ़ा है सर, क्योंकि वो पूछते हैं कि आप, अ, 5 इंटरनेशनल या 5 नेशनल न्यूज़ बता दो, तो आप गल्फ वार बोल सकते हो कि सर मैंने गल्फ वार पढ़ा है, क्योंकि न्यूज़ में चलता ही रहता है। चाहे तो अभी आप इसको सर्च करके देख लें तो ये अभी भी आपको ये न्यूज़ में मिल ही जाएगा, ठीक है। देखो अब आता है इराक। इराक कहाँ पर था मैप में देखो फिर से जाके, ये रहा इराक, ये, ये दिख रहा है इराक, ये रहा कुवैत। तो इराक और कुवैत के बीच में कुछ झगड़ा हुआ था, इसको गल्फ वार का नाम दे दिया गया था। वो क्यों हुआ था वो थोड़ा ध्यान से बताता हूँ। देखो ये इराक है ना, यहाँ देखो इस वाले मैप में देख लो, यहाँ दिखाई दे रहा था, इसको मैं रब कर देता हूँ। ये रहा आपका क्या इराक दिख रहा है, और ये रहा छोटा सा कुवैत, ये रहा कुवैत। तो कुवैत और इराक में एक छोटा सा झगड़ा चल रहा था, वो मैं आपको बताता हूँ कि क्या हुआ था। देखो जो इराक का प्रेसिडेंट था, प्रेसिडेंट मैं हमेशा से लिखता हूँ पी के ऊपर ऐसे करके कह रहा हूँ, ठीक है। तो उसका क्या नाम था, सद्दाम हुसैन। नाम तो सभी ने सुना होगा, सद्दाम हुसैन, पक्का इस बात की गारंटी है, बट पता नहीं होगा कौन है ये। तो इस बंदे ने क्या करा, इस बंदे ने बोला कि एक ऑर्डर दे दिया कि आप ऑक्यूपाई कर लो कुवैत को। क्यों? क्योंकि कुवैत ने हमारे पैसे नहीं दिए। किस चीज़ के पैसे भाई? पेट्रोल वगैरह जो भी इनका जो, अ, ट्रेड चलता है इन दोनों के बीच में, कंट्रीज़ के बीच में, फिर से जाके दिखा रहा हूँ, ईरान, इराक, सॉरी इराक और किसके, कुवैत के बीच में कोई ट्रेड चल रहा था, तो कुवैत उसके पैसे रिफंड नहीं कर पाया था, तो उन्होंने बोला कि इनकी ज़मीन ऑक्यूपाई कर लो, ठीक है ना। तो इनका मतलब इसमें अब क्या हुआ, तो कुवैत तो छोटी सी कंट्री है, इस ये किसकी मदद मांगेगा, आप खुद बताओ, ये बंदा किसकी मदद मांगेगा, यूएसए की, और जो यहाँ के इसके पड़ोसी देश हैं उनकी मदद मांगेगा ना ये। तो इसकी हेल्प किसने करी, यूएसए ने। और बताओ सऊदी, सऊदी ने तो करी होगी, सऊदी अरेबिया ने, क्योंकि वो बड़ी कंट्री आपको बताया उसकी चलती है यहाँ पे, सऊदी अरेबिया ने करी। और बताओ और किसने करी, और इजिप्ट ने करी, इजिप्ट, ठीक है। तो इन तीन कंट्री ने इनकी मदद करी। और यहाँ पे एक वो चला ऑपरेशन, इंपॉर्टेंट है ये, ऑपरेशन डेजर्ट स्ट्रॉम, ठीक है, इसका क्या नाम है? ऑपरेशन डेजर्ट स्टॉर्म। तो ये यहाँ पे चला और इ-, इसी को गल्फ वार का नाम दे दिया गया कि इन दोनों में झगड़ा हो रहा था, उसकी वजह से बहुत ज़्यादा यहाँ पे डिस्ट्रक्शन हुआ था, इसी को क्या नाम दे दिया गया? गल्फ वार। तो इंपॉर्टेंट कौन है यहाँ पे? सद्दाम हुसैन, याद, याद रहेगा ये। और इसने क्या क्या यहाँ पे मैंने बेसिक सिनेरियो बता दिया, बेसिक सिनेरियो क्या हुआ था यहाँ पे, ठीक है। अब आप नेक्स्ट पॉइंट पे आ जाओ। <clears throat> नेक्स्ट पॉइंट पे एक मैं स्लाइड ऐड करता हूँ और एक चीज़ और बतानी है आपको। देखो काफ़ी लोग को ये नहीं पता है, जैसे इंडिया वर्सेस पाकिस्तान हमेशा चलता रहता है ना, वैसे ही हर जगह कुछ ना कुछ होता है ना कि दो कंट्री एकदम कट्टर दुश्मन होती हैं, होती हैं, तो वैसे ही दो कंट्री और हैं, एक है सऊदी अरेबिया वर्सेस ईरान। ऐसा क्यों है? ऐसा क्यों है कि सऊदी अरेबिया और ईरान में झगड़ा चलता रहता है? देखो पहले तो मैप में देखो कि ये दोनों कंट्रीज़ कहाँ पर हैं। देखो इसको मैं रब कर रहा हूँ फिर से, यहाँ पे आ जाओ, ये रहा आपका सऊदी अरेबिया, ये रहा आपका ईरान। इन दोनों की तो बाउंड्री भी टच नहीं होती, तो इन दोनों में झगड़ा क्यों होता है? देखो इन दोनों में इसलिए झगड़ा होता है, जो ईरान है ना ये सिया कंट्री है, सिया मुस्लिम्स यहाँ पे ज़्यादा रहते हैं, और ये हैं ये सुन्नी हैं, सिया सुन्नी, दो टाइप के, अ, मुस्लिम रिलीजन्स बोल सकते हो आप इसको, जो मुस्लिम को फॉलो करते हैं जो रिलीजन, एक यहाँ पे सबसे ज़्यादा लोग सिया रहते हैं, यहाँ पे सुन्नी रहते हैं, तो इनमें आपस में झगड़ा रहता है कि हम लोग बड़े हैं और हम लोग बड़े हैं। तो यही एक बेसिक सा इशू है यहाँ पे, ठीक है, बिल्कुल एकदम मतलब लेमन लैंग्वेज में बता रहा हूँ, एकदम बेसिक लैंग्वेज में। तो यहाँ पे कौन ज़्यादा रहते हैं ये आपको पता होना चाहिए, यहाँ पे सुन्नी ज़्यादा हैं, ठीक है, सऊदी अरेबिया में, और ईरान में कौन ज़्यादा है? सिया। तो इसी में ये लोग अपने एक दूसरे को धर्म को ये बोलते हैं कि मैं ऊपर मैं ऊपर, तो हम लोग, अ, मतलब सबसे अच्छे हैं और हम लोग सबसे अच्छे, तो यही चीज़ इनमें चलती रहती है। तो बेसिकली ये एक इशू चलता है यहाँ पे, ये भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। अब यहाँ से किस टाइप के क्वेश्चंस फ्रेम हो सकते हैं गाइस, ठीक है। देखो उससे पहले मैं आपको एक स्टेट ऑफ हार्मोज और बताता हूँ, उसके बाद फिर मैं आपको क्वेश्चंस पूछूंगा वहाँ से। देखो स्टेट ऑफ हार्मोज, अब मेरे को एक चीज़ बताओ, जो स्टेट स्टेट ऑफ हार्मोज है इसके ऊपर चला कौन सकता है अपनी? सऊदी अरेबिया चलाएगा इसके ऊपर? नहीं, बिल्कुल नहीं चलाएगा। मैप में देखो ना कहाँ पर है, यहाँ पे लाई कर रहा है, तो कौन इसको धमकी कौन देता है इसको बंद करने की? ईरान। ईरान बोलता है कि मैं स्टेट ऑफ हार्मोज को बंद कर दूंगा। तो गाइस अगर स्टेट ऑफ हार्मोज बंद हो गया तो सेवेंटी टू एट्टी जो भी हमारे पास तेल आता है इंडिया में नहीं, ऑल ओवर द वर्ल्ड, यहाँ से तेल बहुत एक्सट्रैक्ट होता है, तो जो तेल आता है वो, वो पूरा ये रास्ता बंद हो जाएगा। और इस पर अगर ये टैक्स लेने लगे मतलब ये लोग, तो बहुत ज़्यादा एक वो हो जाएगा यहाँ पे चौक पॉइंट, ये बहुत ज़्यादा चौक पॉइंट है, इतना इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये, इसके लिए बहुत ही ज़्यादा फाइटिंग चलती है ठीक है ना यहाँ पे। तो ये आ, मतलब यहाँ पे जो राज करेगा वो मतलब सारे तेल पे राज करेगा, और जो तेल पे राज करता है ना, जो पेट्रोल डीजल इन सब पे जो राज करता है वो इनडायरेक्टली वर्ल्ड पे रूल करता है, ये वाली बात है ना। तो यही ये हमेशा धमकी देता रहता है ईरान कि ये मैं स्टेट ऑफ हार्मोज को बंद कर दूंगा। अब देखो यहाँ से स्टेट ऑफ हार्मोज से जो बेसिक क्वेश्चन है वो कैसे फ्रेम होते हैं। अब आधे बच्चों को तो स्ट्रेट ही नहीं पता होगा स्ट्रेट क्या चीज़ होती है। मैं बिल्कुल ये मान के चलता हूँ कि आपको कुछ नहीं आता तब मैं पढ़ाता हूँ, ठीक है ना, बिल्कुल जीरो से। तो गाइस स्ट्रेट वो चीज़ होती है जब भी कोई दो लैंड वो हों बॉडीज़, एक ये एल वन होगी, ये लैंड वन है, ये लैंड टू, तो इनके बीच में जो वाटर बॉडीज़ होती है ना उसको स्ट्रेट बोलते हैं, ये मान लो आप, <clears throat> ठीक है। तो यहाँ पे एक वाटर बॉडी होगी, वाटर बॉडी वन और ये वाटर बॉडी टू, तो इन दोनों को ऐड कर रही होगी, जोड़ रही होगी वाटर बॉडी वन को वाटर बॉडी टू को जो जोड़ रही होगी उसको स्ट्रेट बोलते हैं। या तो एक डेफिनेशन ये हो गई, या इसकी एक डेफिनेशन और हो सकती है। आप खुद ही आप समझ गए होंगे क्या चीज़। इसको थोड़ा छोटा करें क्या, देखो इसकी एक और डेफिनेशन ये हो सकती है, जो लैंड वन को और लैंड टू को डिवाइड करे, है ना, जो दो लैंड्स को डिवाइड करते हैं वो भी स्ट्रेट होता है, या जो दो वाटर बॉडीज़ को जोड़ते हैं वो भी स्ट्रेट होता है। दो डेफिनेशन हो गई, ठीक है, बेसिक सा बता दिया मैंने। अब स्ट्रेट ऑफ हार्मोस की क्या डेफिनेशन है, स्ट्रेट ऑफ हार्मोस की क्या डेफिनेशन हो सकती है, आप खुद बताओ। जो स्ट्रेट Persian Gulf को, Persian Gulf को किससे ऐड कर रहा है, किस किस के बीच में, Persian Gulf के बीच में और गल्फ ऑफ ओमान। यहाँ पे क्या है ये Gulf of Oman, Gulf of Oman, ठीक है। तो इन दोनों को जो जोड़ रहा है उसको कौन सा स्टेट बोलते हैं, स्ट्रेट ऑफ हार्मोस। इंपॉर्टेंट है गाइस, ठीक है। और बहुत ही मतलब आप ये पॉइंट भी लिख सकते हैं इसमें, ये पॉइंट वन हो गया, पॉइंट टू ये लिख सकते हैं, ये world world's world's most strategic strategical important choke point. ये चोक पॉइंट है गाइस, बहुत इंपॉर्टेंट है ये चोक पॉइंट। सीधा क्वेश्चन आ जाएगा कि चौक पॉइंट किसको कहते हैं, वो चार पांच नीचे स्टेटों के नाम दे देगा तो आपको स्ट्रेट ऑफ हार्मोस टिक करना पड़ेगा, ठीक है। इसको चौक पॉइंट बुलाते हैं, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है गाइस ये, ठीक है। तो गाइस अब आप आंख बंद करके ये आप मैप बना सकते हैं, है ना। देखो कैसे, इंडिया, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, फिर क्या आ गया ईरान, फिर इराक, यहाँ पे क्या आ गया कुवैत, कुवैत के बाद यहाँ पे सऊदी अरेबिया, यहाँ पे कौन सा है जल्दी से बताओ, यहाँ पे क्या है और यहाँ पे क्या है, यहाँ पे दो हैं, बहरीन और कतर। ये बहरीन हो गया, ये हो गया कतर, ये हो गया यूएई यूनाइटेड अरब एमिरेट्स, और ये हो गया ओमान, ठीक है। इजी था ना, मतलब ये सिर्फ Persian Gulf Strait of Hormuz यहाँ से क्वेश्चन आते हैं, मैंने बता दिया। या तो इस वाले यहाँ से क्वेश्चन UPSC फ्रेम करता है, यहाँ से भी क्वेश्चन आ रखा है एक बार UPSC के अंदर कि Gulf Cooperation council में कौन कौन सी कंट्रीज़ हैं, ठीक है। वो नीचे ऑप्शन दे देगा कौन सी नहीं है, है ना, नॉट ऑफ दी, वो ऐसे नहीं देगा कि कौन सी है, which of the following is not part of the, ठीक है, इस, इस तरीके से देगा वो क्वेश्चन। नॉट, नॉट वाले क्वेश्चन आते हैं UPSC में। और गल्फ वार के बारे में बेसिक एक सेंटेंस बना सकता है कि वहाँ उस टाइम कौन था, ठीक है। और यहाँ पे ये सिया सुन्नी वाला एक थोड़ा सा कॉन्सेप्ट आपको पता होना चाहिए, बस इंपॉर्टेंट इतना ही था। और आपको मैंने ट्रिक बता दिया, फिर से बता रहा हूँ क्या है, Q box, Q books, Q books plus I square, I square को हटा दोगे तो क्या बन जाएगा, Gulf Cooperation council, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। थैंक यू गाइस, चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और गाइस कमेंट करें। अगर आपको कोई भी चीज़ चाहिए, जैसे आपको कोई चीज़ पढ़नी है तो आप नीचे कमेंट करके दें कि सर हम अब अगला टॉपिक आप ये पढ़ाएं, ठीक है। वैसे तो हम एक चीज़ सीरीज स्टार्ट करते हैं तो उसको ख़त्म करते हैं, तो अभी मैपिंग की सीरीज चल रही है तो इसमें इंपॉर्टेंट जो भी है मैं सारा कवर करूँगा, ठीक है। और इसके साथ साथ गाइस हमारा Defence Spectrum का ऐप है, उसको भी जाके प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। प्ले स्टोर पर जाएँ, लिखें Defence Spectrum और आपको वो ऐप मिल जाएगा, वहाँ पर जाके आप कोर्स में एनरोल कर सकते हैं अगर आप चाहें तो। Thank you guys.